दोस्तों नमस्कार, सूरज की पहली किरण के साथ में मैं Kumar Santosh Yadav, paramedical motivational speaker एवं PMLT news से सभी ट्वेल्थ बायोलॉजी स्टूडेंट्स या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के स्टूडेंट्स के लिए एडमिशन से संबंधित, वो भी पैरामेडिकल कोर्सेज में, जो कि UP state medical faculty के द्वारा कंडक्ट किया जा रहा है। और ये paramedical courses government medical college, government paramedical college एवं प्राइवेट पैरामेडिकल कॉलेज के द्वारा कंडक्ट हो रहा है। प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि कब से ऑनलाइन आवेदन आप लोग कर सकते हैं। अब इस वीडियो में आप लोग को ये बताया जाएगा कि किस तरीके से आप Apply कर सकते हैं, लिंक कहाँ पर है, कौन सी लिंक के माध्यम से आप Apply कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहना है, पूरा वीडियो ज़रूर देखना है, है स्किप नहीं करना है, क्योंकि ये आपके एडमिशन से संबंधित है, आपके भविष्य से संबंधित है। कैसे Apply करेंगे, कितनी फ़ीस होगी, कितनी सीट्स हैं, कौन-कौन से पैरामेडिकल कॉलेज हैं गवर्नमेंट के, कौन-कौन से मेडिकल कॉलेज हैं गवर्नमेंट के, कौन सा निजी पैरामेडिकल कॉलेज हैं, कौन से निजी मेडिकल कॉलेज हैं, इसकी संपूर्ण जानकारी इसमें दी जाएगी। और लिंक कहाँ है, लिंक कौन सी लिंक के माध्यम से, कौन सी वेबसाइट के माध्यम से आप Apply कर सकते हैं, इसी वीडियो में आप लोगों को बताया जाएगा। आपसे एक और निवेदन है कि जो भी लोग नए हैं, वीडियोज़ को देखते हैं, तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि एजुकेशन, जॉब वैकेंसी से संबंधित सभी प्रकार के वीडियोस आप तक मैं इसी तरह पहुंचाता रहूंगा। बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो नोटिफिकेशन आएगा इमीडिएट, आप लोग को सारी जानकारी मिलेगी। और इसी वीडियो में हम बताएंगे कि लिंक कहाँ है, क्या फ़ीस है, क्या सीट्स हैं, कौन से कॉलेज है। वीडियो में बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। चलिए हम आवेदन की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमको आवेदन करना है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि UP state medical faculty के द्वारा पैरामेडिकल कोर्सेज में एडमिशन स्टार्ट हो गया है। उसी सिलसिले में ये नोटिफिकेशन मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ कि आप लोगों ने किस तरीके से आवेदन करना है और पूरी डिटेल। तो निवेदन है, चूँकि आपके भविष्य से संबंधित है, तो इसलिए वीडियो पर बने रहिएगा, बीच में स्किप नहीं कीजिए या छोड़ के मत जाइएगा, नहीं तो तकलीफ़ आप नहीं होनी है। तो आइए हम शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे UP state medical faculty, UP state medical faculty के द्वारा संबद्ध उत्तर प्रदेश शासन द्वारा मान्यता प्राप्त पैरामेडिकल प्रशिक्षणों के शासकीय एवं निजी प्रशिक्षण केंद्रों में प्रवेश हेतु संयुक्त पैरामेडिकल प्रवेश प्रक्रिया 2020 शुरू कर दी गई है। हम सिलसिलेवार सिलसिलेवार डिटेल जानेंगे। ये निर्देश एवं विवरण पुस्तिका है। हो सकता है कि वीडियो लंबा हो तो, लेकिन आपने बने रहना है क्योंकि आप लोगों ने एडमिशन लेना है।
यहाँ आप देख रहे होंगे विशेष प्रवेश केवल विज्ञान वर्ग, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान या गणित, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, और ये लोग एडमिशन के लिए Apply कर सकते हैं। साथ में अगर किसी का फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और मैथ्स है तो वो लोग भी इस कोर्स में Apply कर सकता है। प्रवेश का आधार क्या होगा? दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा में प्राप्तांकों के प्रतिशत के जोड़े के आधार पर होगा। मतलब टेंथ में जो आपके मार्क्स आएंगे या ट्वेल्थ में जो मार्क्स आएंगे उसको जोड़ने के बाद जो भी मेरिट बनता है उसके आधार पर ही होगा। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि ये मेरिट के आधार पर ही है, इसमें किसी प्रकार का कोई एग्ज़ाम नहीं लिया जा रहा है अभी। तो जिसके भी टेंथ और ट्वेल्थ में, में अच्छे मार्क्स होंगे उनका सिलेक्शन हो सकता है। उसके बाद काउंसलिंग होगी। यहाँ पर कौन-कौन से कोर्सेज हैं और कितनी कितनी सीट्स हैं उसके बारे में डिटेल आप देखिए। Diploma in lab technician 900 seats हैं govt medical college में या गवर्नमेंट पैरामेडिकल कॉलेज में। उसके बाद थ्री थ्री फोर तीन सौ चौंतीस निजी पैरामेडिकल कॉलेज में है। Diploma in XRay technician का छः सौ उनतालीस सीट्स हैं govt medical college में और प्राइवेट में two ninety four. Diploma in radiotherapy technician seventy six nineteen. Diploma in pharmacy technician three hundred government medical college में और प्राइवेट में थर्टी नाइन है। उसी प्रकार के जी एम ई जो King George medical college Lucknow में है उसका अलग से बहुत सारे कोर्सेस हैं, तो आप उसकी वेबसाइट पर जा कर के देख सकते हैं। और thirty eight, thirty eight seats सभी में हैं। और जो King George medical college Lucknow है वहाँ पे डिप्लोमा इन ऑप्टोमेट्री है, diploma in physiotherapy, diploma in OT technician, diploma in cardiology technician, diploma in dialysis technician, diploma in CT scan technician, diploma in MRI technician, diploma in sanitation, diploma in emergency and trauma care technician एवं के diploma in blood transfusion technician. तो ये के जी एम ई की, अच्छा इसमें सभी में ये जि-, जितना दिया हुआ है K G M E King George medical college Lucknow में, वहाँ पे thirty eight, thirty eight seats सभी जगह हैं। तो आइए चलते हैं, आप वीडियो तक बने रहिएगा कम्प्लीटली, क्योंकि आखिरी में ही हम बताएंगे कि आप लोग किस तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था, इससे पहले भी मैं एक वीडियो डाल चुका हूँ, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि कैसे हम आवेदन करेंगे, तो आवेदन की प्रक्रिया इसी वीडियो में बताई जाएगी, इसलिए भागिएगा नहीं। हो सकता है वीडियो लंबा हो परंतु भागना नहीं है। और साथ में एक और चीज़ करना है कि अगर आप लोग, आ, जो भी अभी नए हैं वो चैनल, चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि इस प्रकार के जो भी नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सकेंगे। तो चार चीज़ें ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए दोबारा से हम इसी पर ही वीडियो पर बने रहिएगा। ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। आवेदन का शुल्क जो वन थाउजेंड रुपीज़ है, एक हज़ार रुपये आवेदन करने का शुल्क है। और आवेदन करने की अंतिम तिथि ये देखिए यहाँ पर, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि तीस दस दो हज़ार बीस, मतलब तीस तारीख से स्टार्ट हो चुकी है, आज दूसरा दिन है। ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो है इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस है। और मेरिट सूची जो आएगी, आप लोगों का सिलेक्शन जिसका भी होता है उसकी सूची आएगी अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बीस को। उसके बाद काउंसलिंग होगी, प्रथम काउंसलिंग की तिथि बता दिया जाएगा और द्वितीय काउंसलिंग की तिथि भी बता दिया जाएगा। तो आप लोगों ने याद ये रखना है कि इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस is the last date of online form submission. इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस लास्ट डेट है। और इसका ऑनलाइन आवेदन करने का, का फीस कितना है, वन थाउजेंड रुपीज़। चलिए, मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जिन लोगों के ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी सब्जेक्ट है या फिजिक्स, केमिस्ट्री या मैथ सब्जेक्ट है, वो लोग अप्लाई कर सकता है। एज क्या होगी, एज यहाँ लिखा हुआ है, अभ्यर्थी को इकतीस दिसंबर 2020 को सत्रह वर्ष की आयु होनी चाहिए, मतलब सत्रह साल का हो जाना चाहिए। ये आरक्षण आरक्षण के हिसाब से दो परसेंट इक्कीस परसेंट सीट्स का अलॉटमेंट है, वो आप है। आगे हम चलते हैं, फीस क्या होगी। बहुत सारे लोगों ने फीस के बारे में भी प्रश्न किया है इससे पहले के मेरे वीडियो में, तो मैं आपको बता देता हूँ। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में शासकीय प्रशिक्षण केंद्र पर शुल्क जो है डिप्लोमा इन फार्मेसी का कितना है, चौबीस हज़ार रुपया, और diploma in X-ray technician, radiotherapy technician और लेबोरेटरी टेक्नीशियन का चौबीस हज़ार। मतलब गवर्नमेंट पर मेडिकल कॉलेज में, govt medical college Uttar Pradesh के विभिन्न विभिन्न जिलों में है, तो वहाँ पर फीस जो है वो प्रतिवर्ष इक्कीस हज़ार रुपये लगेगी। निजी अगर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, हम नीचे भी बता देंगे कौन कौन से कॉलेज है, उसके बारे में भी डिटेल आपको पता चल जाएगी। तो निजी है, निजी में फोर्टी फाइव थाउजेंड मतलब पैंतालीस हज़ार रुपया डिप्लोमा इन फार्मेसी का है, और चौबीस हज़ार रुपया diploma in X-ray technician, diploma in radiotherapy technician और डिप्लोमा इन लेबोरेटरी टेक्नीशियंस का है, DMLT, XRay और रेडियोथेरेपी। और केजीएमसी का या किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज का शिक्षण शुल्क केजीएमसी की वेबसाइट पर उपलब्ध है, आप वहां से भी ले सकते हैं। तो ये रही फीस के बारे में डिटेल। अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन-कौन से गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं और कौन-कौन से निजी पैरामेडिकल कॉलेज हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज इलाहाबाद, इसमें अच्छा देखिए हर कॉलेज में सीट्स के बारे में बताया गया है। Government Motilal Nehru medical college Allahabad जो कि गवर्नमेंट का है, फार्मेसी की 75 सीट्स है, XRay की 75 सीट्स है, रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की नहीं है लेकिन लेबोरेटरी टेक्नीशियन की 100 है। उसी के बाद S N medical college Agra, laboratory technician की 100, XRay टेक्नीशियन की 75, फार्मेसी की 75। BRD medical college Gorakhpur government का है, 38 XRay टेक्नीशियन है, 100 लेबोरेटरी टेक्नीशियन है। MLB medical college Jhansi 38 X-ray technician, 100 laboratory technician. GSVM medical college Kanpur 75 pharmacy की है, XRay टेक्नीशियन की 75 और 100 लेबोरेटरी टेक्नीशियन की है। ठीक है, इस प्रकार से किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज में भी जो है लेबोरेटरी टेक्नीशियन की 100 है। फिर हम L L R M medical college Meerut, जिसमें 75 सीट्स फार्मेसी की, XRay की 50 और 100। इस तरीके से ये सारे जो है सीरियल नंबर 1 से लेकर के सीरियल नंबर 1 से लेकर के 15 तक ये गवर्नमेंट मेडिकल, मेडिकल कॉलेजेस हैं। उसके बाद जो है सीरियल नंबर 16 से सीरियल नंबर 16 से, से नीचे तक आप जाएंगे, सीरियल नंबर 16 से 29, सीरियल नंबर 16 से 29 जो है वो निजी हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज या प्राइवेट पैरामेडिकल कॉलेज हैं। और एक से लेकर के एक से लेकर के 16 तक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज या पैरामेडिकल कॉलेजेस हैं। तो ये डिटेल है। अब, अब महत्वपूर्ण चीज़, ये सब डिटेल तो आप तक मिल, मिल गई। आप लोग आवेदन कैसे करेंगे? अच्छा, इसका जो वेबसाइट है उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ पर भी क्लिक करेंगे तो उससे भी आप ओपन कर सकते हैं और वहाँ जाकर के आवेदन कर सकते हैं। और साथ में इसी वीडियो में बता भी दूंगा कि कौन सी वेबसाइट है। तो चलिए चलते हैं वेबसाइट के ऊपर। देखिए ये है website H T T P P slash C S P दो हज़ार बीस dot U P S F U P S M F A C dot O R G एक वेबसाइट है। दूसरी वेबसाइट है H T T P slash C P S P दो हज़ार बीस dot U P S M F A C dot O R G. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से भी क्लिक करके आवेदन कर सकते हैं। साथ में मैं इसी वीडियो में आपको गूगल के माध्यम से भी बता दूंगा कि कैसे आप लोगों ने आवेदन करना है। तो ये पूरा डिटेल है, आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा। आप उस प्रॉस्पेक्टस को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। उसमें हाई स्कूल का आपको का डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा, इंटरमीडिएट का देना पड़ेगा, फिर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में कितने मार्क्स थे, बायोलॉजी में कितने मार्क्स थे, वो पूरा डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा। और आपको जो ये आईडी बताई गई है, इस आईडी पर आप लोग को ये जो वेबसाइट बताई गई है इस पर आप लोग को अपना ईमेल, अपना आईडी जनरेट करना है पासवर्ड के साथ में। मैं आपको आगे बताता हूँ इसी वीडियो में। और इसी का, इसी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में हम वेबसाइट का लिंक दे देंगे, आप उससे भी क्लिक कर सकते हैं। और एक और चीज़, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और मेरे जितने भी वीडियोस बने हुए हैं इससे पहले के, उसको ज़रूर देखिएगा, आप लोग को ज़रूर इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो अब हम चलते हैं किस तरीके से आप लोग गूगल में भी जा के कर सकते हैं। तो मैं आपको ये गूगल पे गए हम, यहाँ पे हम जो है डालेंगे, सिंपल डाल सकते हैं C P S P two zero two zero dot U P U P S M F A C dot O R G enter करेंगे। ये वेबसाइट ओपन हो रही है। ये देखिए, ये वेबसाइट आपकी ओपन हो गई है, ठीक है। ये वेबसाइट है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप लोग परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप वहां से भी क्लिक करेंगे, इस वेबसाइट पे डायरेक्टली पहुंच जाएंगे। अब यहाँ देखिए क्लियर लिखा हुआ है combined paramedical selection process, L T मतलब lab technician, X-ray, pharmacy, radiotherapy and other paramedical courses, संयुक्त पैरामेडिकल प्रवेश प्रक्रिया 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन प्राप्त किए जा रहे हैं। आवेदन दिनांक 30/10/2020 से 21/11/2020 तक किए जा सकते हैं। और ये दिया दिया हुआ है यहाँ पर। अब आप लोगों ने क्या करना है, ये प्रॉस्पेक्टस है, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, पूरी डिटेल उसमें ले लीजिएगा। फिर आप लोगों ने यहाँ पर इस जगह पर पर ये आप देख रहे होंगे न्यू अप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन, यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। जब आपको रजिस्ट्रेशन हो जाएगा फिर आपको एक, एक आपकी आईडी जनरेट हो जाएगी, पासवर्ड आपका जनरेट हो जाएगा। फिर आप लोग डायरेक्टली इस पर साइन इन करके भी कर सकते हैं, बहुत सारे लोग जानते होंगे। मैं एक बार कोशिश करता हूँ ओपन करने का। ये न्यू अप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन पर मैंने क्लिक किया, अभी ओपन हो रहा है स्टेप बाय स्टेप। और ये देखिए downloading loading data please wait, I hereby declare that. अब ये थोड़ा मेरा नेटवर्क होता है थोड़ा स्लो हो, ये आ गया है पूरा, ठीक है। अब ये डिटेल आ गई, यहाँ पे देखिए दोबारा से सीट्स के बारे में बताया गया, कोर्सेज के बारे में, तो मैं यहाँ पे क्लिक करेंगे। I here certified that the information furnished in this application is true to the best of my knowledge and belief. Okay करेंगे, यहाँ आ गए डाउनलोड प्रोसेस। ये देखिए यहाँ आप नाम डालिए, मिडिल नेम डालिए, लास्ट नेम डालिए, फादर नेम डालिए, मदर्स नेम डालिए, रिलीजन डालिए, बर्थ डालिए, ये पिन कोड है, मोबाइल, सब कुछ आपको डालना पड़ेगा, ईमेल, आधार नंबर, फिर ये हाई स्कूल का स्कूल का सारा डिटेल डालिए, ये सब डाल देंगे। इस तरीके से Apply करेंगे बेसिकली आप। इसमें सारा चीज़ आपने देखिए, मैं स्टेप बाय फिर से बताता हूँ आपको। अप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन पैनल है ये, first name, second name, male है, फीमेल है, father name, mother name, address, date of birth, country. देखिए मैंने बहुत सारी डिटेल आपको मैं बता दे रहा हूँ, आपको बहुत सहूलियत हो जाएगी। Pin code, mobile number, nationality, email ID, आपका आधार नंबर चाहिए, हाई स्कूल का रजिस्ट्रेशन आप यहाँ डालेंगे, कैसे किया आपने यूपी बोर्ड से, सीबीएसई, आईसीएसई एंड अदर, ठीक है। फिर ये हो गया, फिर इंटरमीडिएट ट्वेल्थ का आप डिस्क्रिप्शन देंगे, पूरा कंप्लीट करेंगे, मार्क्स ऑब्टेंड, देखिए यहाँ दिखा हुआ है फिजिक्स में कितने मार्क्स थे आपके सौ में से, केमिस्ट्री में कितने थे, इस तरीके से ये आ जाएगा। फिर यहाँ पर hereby declare and save कर देंगे तो आपका डिटेल चला जाएगा। उसके बाद फिर आप ऑनलाइन मीन्स आप लोग डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी आवेदन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको इन्फॉर्मेशन आप तक सही पहुँची होगी, आप इसका लाभ ले सकेंगे। अगेन रिपीटिंग, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि आगे चलकर भी अच्छे अच्छे वीडियोस आपके इन्फॉर्मेशन के लिए आएंगे, प्लस आपकी प्रिपरेशन के लिए भी आएंगे। और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आगे भी आपकी क्लासेस के लिए या आ, आपको जो भी सब्जेक्ट्स में प्रॉब्लम होती है अगर उसका हेल्प चाहिए तो भी आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और अगर किसी को भी कोई डाउट हो, समझ में नहीं आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत आप लोग का धन्यवाद।